JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, बहुत मस्त रहें और आप सभी लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, अपने करियर में सक्सेस हासिल करें। आप जो पाना चाहते हैं, जो पॉजिटिव है आपके लिए, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। डियर, आज का टॉपिक है कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं जो नहीं कह पा रहे हैं। हम्म, उनकी वर्तमान भावनाएँ क्या हैं आपके लिए। तो चलिए, हमने दो ऑप्शन दे दिए हैं, आप एक ऑप्शन चूज़ करिए और फिर देखिए कि अभी उनके दिल दिमाग में आपके लिए क्या चल रहा है और वो आपको कौन सा मैसेज देना चाहते हैं। ठीक है, अगर आप हमसे मेडिटेशन सीखना चाहते हैं तो उसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारी फैमिली का प्यारा सा हिस्सा बन सकते हैं। और अगर आप हमसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो उसके लिए ईमेल आईडी, टेलीग्राम का नंबर हमने दे दिया है, आप कांटेक्ट करिए, हमारी मैनेजमेंट टीम आपको बताएगी कि पर्सनल रीडिंग का क्या प्रोसीजर है, कैसे दी जाती है। ठीक है, JAI SHRI KRISHNA। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, बहुत मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो डियर, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं जो नहीं कह पा रहे हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये PILE .1 चूज़ किया है, उनके दिल दिमाग में अभी आपके लिए क्या चल रहा है करेंटली। हम्म, देखिए डियर, नो कॉन्टैक्ट एनर्जी है इधर, बातचीत नहीं हो रही है, और अगर हो भी रही है ना तो बहुत कम हो रही है, बहुत ही कम। और ये नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन झूठ बोलने की वजह से हुई है, बातें छुपाने की वजह से हुई है, हम्म, किसी थर्ड पार्टी की वजह से हुई है। और इधर हमें एज डिफरेंस इशू भी नज़र आ रहा है, लॉन्ग डिस्टेंस इशू भी नज़र आ रहा है, कुछ लोगों के दरमियान फिनेंशियल इशू भी नज़र आ रहा है। तो इश्यूज़ बहुत सारे हैं। कहने का मतलब कि फैमिली इशू भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, लाइक किसी तरीके की मजबूरी, जैसे कि चाह कर भी कुछ चीज़ें क्लियर नहीं कर पाना, चाह कर भी कमिटमेंट नहीं दे पाना, जैसे कि एक मिस्ट्री क्रिएट करके रखना, ना हाँ बोलना ना ना बोलना, बात को बीच में घुमाना गोल गोल, कुछ ऐसी सिचुएशन की वजह से ये नो कांटेक्ट की सिचुएशन बनी है। तो अभी उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है, हम्म, अभी वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं? चलिए एक सॉन्ग के थ्रू सुनाएं। हम्म, आंखें बंद करिए और महसूस करिए, ठीक है? जिए तो जिए कैसे बिन आपके, जिए तो जिए कैसे बिन आपके, लगता नहीं दिल कहीं बिन आपके। ओ जिए तो जिए कैसे बिन आपके, कैसे कहूँ तेरे बिना जिंदगी ये क्या होगी, जैसे कोई सजा कोई बददुआ होगी। मैंने किया है ये फैसला, जीना नहीं है तेरे बिना। जिए तो जिए कैसे बिन आपके। हम्म? जिए तो जिए कैसे बिन आपके। देखिए डियर, ये जो पर्सन है ना, ये जैसे कि मजबूर हैं थोड़े से, इनकी फैमिली शायद आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही है, किसी कीमत पर वो आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही है। तो अभी आपसे बहुत ज़्यादा दूरियां महसूस कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि इनके शरीर का कोई बहुत अहम हिस्सा इनसे दूर हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि इनकी बहुत कीमती चीज़ इनसे दूर हो रही है, जैसे कि आप दिन पे दिन इनसे दूर जा रहे हैं। तो इन्हें बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर घुटन, अकेलापन फील हो रहा है। अभी पता है, जैसे कि आप दोनों का बिहेवियर एक दूसरे के लिए गैरों जैसा हो गया है। हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत इन्हें दिखा रहे हो, इन्हें इग्नोर कर रहे हो, तो आप पर नज़र रखना, आपके बारे में दूसरों से पूछना, क्या चल रहा है आपके लाइफ में, इन सब चीज़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं ये, बहुत ज़्यादा। और पता है, ये आपका ख्याल रखना चाहते हैं, ये आपके साथ ज़िंदगी जीना चाहते हैं। इनमें हिम्मत नहीं है, इनकी लाइफ क्योंकि इम्बैलेंस है, इसी वजह से इनके अंदर हिम्मत नहीं है आपके लिए एक्शन लेने की। इन्होंने आपकी शिकायत बहुत ज़्यादा की है, कुछ बातें आपके अंदर भी हैं जो सही नहीं हैं। हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हो, आपके अंदर ट्रस्ट इशू हो इन्हें लेकर, आप बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हो और बहुत ज़्यादा भला बुरा बोलते हो इन्हें गुस्से में। तो ये शिकायत पता आपकी किससे करते हैं? ईश्वर से।
कि उसने ऐसा कहा, उसने वैसा कहा। और जो इनके बहुत अच्छे दोस्त हैं ना, ये उनसे बोलते हैं, ये मेल हूँ या फिर फीमेल हूँ, लेकिन मजबूरी तो है, मजबूरी तो है। इसी वजह से ये इस रिश्ते में बैलेंस नहीं बना पाए। अगर कुछ लोग मैरिड हैं यहाँ पर तो आप अच्छे से जानते होंगे कि आप दोनों के दरमियान में परिवार का बहुत ज़्यादा इंटरफेयर है, स्पेशली किसी लेडी का इंटरफेयर है बहुत ज़्यादा, ये आपकी तरफ से हो या फिर उनकी तरफ से हो। तो ये इस रिश्ते में बैलेंस मेंटेन नहीं कर पा रहे, बैलेंस नहीं बना पा रहे हैं। कोशिशें बहुत ज़्यादा करते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए, ठीक हो जाए, पर हो नहीं पा रहा है। तो अभी ये अपने आप को ऐसा फील कर रहे हैं जैसे कि ये गैर से हैं और आपका अब इनका कोई कनेक्शन नहीं रहा, सब कुछ ख़त्म हो गया है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। तो डियर, ये अब मजबूरियों को तोड़ना चाहते हैं, मजबूरियों को तोड़ना चाहते हैं, चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हैं। इनके अंदर स्ट्रेंथ आ रही है धीरे धीरे और ये अपना दिल आपको देना चाहते हैं। यहाँ पर पता है टेन ऑफ पेंटिकल आया हुआ है, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग कार्ड होता है, आप सब जानते हैं। द सन का कार्ड आया है, एस ऑफ कप्स आया है, जो कि अब ये आपको निस्वार्थ भाव से प्रेम करना चाहते हैं, अब ये आपको अनकंडीशनल लव देना चाहते हैं। भूल तो आप भी नहीं, नहीं पा रहे हैं, आपको भी इनकी बहुत ज़्यादा याद आ रही है, बार बार आपके ख्याल में घूम फिर के यही आ जाते हैं। कैसे न कैसे करके आप मूव ऑन करना चाहते हैं, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, पर बढ़ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि पता है ये आपको लव वाइब्रेशंस भेज रहे हैं। हाँ हाँ, ये हर वक्त आपको याद कर रहे हैं, इसी वजह से इनसे रिलेटेड चीज़ें आपको बार-बार याद आ रही हैं। कभी आपको कहीं इनका नाम दिख जाता है तो कोई इनके जैसा नज़र आता है, इस वजह से आप भी इन्हें भूल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि ये आपको कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं। दिन रात किसी चीज़ के बारे में सोचना, उसे मैनिफेस्ट करना ही होता है, समझ रहे हैं? तो ये आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। देखिए, इनका थोड़ा सा हार्ट चक्रा भी इम्बैलेंस था, कुछ चीज़ें थी जो ये आपसे बोल नहीं पाते थे, वो इनके अंदर ही दबी रह जाती थी। तो आपको ये लगता था कि झूठ बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, ये बातें छुपाते हैं। पर कुछ लोग होते हैं ऐसे जो नहीं बोल पाते, नहीं कह पाते, वैसी एनर्जी है इनकी, ठीक है। और ये वैसे इंसान नहीं है कि जो थोड़ा बड़बोले टाइप के होते हैं ना, कि जो आया वो बोल दिया तुरंत, जो आया वो बोल दिया, ये नहीं बोल पाते। जैसे कि इनकी बातें अंदर ही रह जाती हैं, इनके अंदर स्ट्रेंथ नहीं होती कहने की, इन्हें डर लगता है कि पता नहीं क्या हो जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल ये आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से, समझ रहे हैं? और कहीं ना कहीं एंजल्स इन्हें स्ट्रेंथ भी दे रहे हैं।
जैसी एनर्जी में ये पहले थे ना कि नहीं कर सकते, नहीं खिलाफ जा सकते, नहीं एक्शन ले सकते, नहीं कमिटमेंट दे सकते, इस एनर्जी में थे, तो ये अब इस एनर्जी से बाहर निकल रहे हैं। देखिए, ये आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, लेकिन अपने दिल की बात आपसे बोल नहीं पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा जो पास्ट में गलतियां की हैं ना, उसकी वजह से आप इन पर टोंट कसोगे, आप इन्हें भला बुरा कहोगे कि वो पहले क्या था और अब क्या है। इस वजह से ये चीज़ें अपने मन में रख रहे हैं। पर सच तो ये है कि ये वाकई सब कुछ बैलेंस करना चाहते हैं। थोड़ा वक्त लगेगा, थोड़ा वक्त लगेगा, पर ये जल्दी आपके पास आएंगे। एंजल्स आपको साइन दे रहे हैं, रिपीटेड नंबर शो हो रहे हैं one zero one zero, double four triple four, और ट्रिपल थ्री और ट्रिपल सेवन। ये जो एंजल्स नंबर्स आप लोगों को शो हो रहे हैं ना, आपके थॉट्स के अकॉर्डिंग्स हैं सारे, और आप तुरंत गूगल करिए कि इनका क्या मीनिंग है। आप क्या सोच रहे थे जब ये नंबर्स दिखे, तो उसका मतलब आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। तो कुछ चीज़ें एंजल्स आपको पर्सनली भी समझाना चाहते हैं। हम तो जो समझा रहे हैं वो बात अलग है, लेकिन एंजल्स आपको पर्सनली भी कुछ समझाना चाहते हैं, तो आप उन सब चीज़ों पर ध्यान दीजिए, ठीक है। डियर, आपके पार्टनर सच में यही सब कुछ सोच रहे हैं। इधर स्ट्रॉन्ग साइन की बात करते हैं। इधर जो स्ट्रॉन्ग साइन है वो है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस। उसके बाद है यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। उसके बाद है यहाँ पर Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius थोड़ा सा कम है। देखिए, मजबूरियां हैं, ये आप भी जानते हैं, कुछ मजबूरियां होती हैं हर इंसान की, ठीक है। तो ये उन मजबूरियों में बंधे हुए हैं, लेकिन जल्द ही इन सारी मजबूरियों को ख़त्म भी करेंगे। बस आप, आप थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए और थोड़ा सा धैर्य रखिए। आप उन्हें इग्नोर कर रहे हैं, अच्छी बात है, इग्नोर करिए। इग्नोर करने से इंसान का ईगो हर्ट होता है, उसे लगता है कि कल जो इंसान मेरे पीछे भाग रहा था आज वो मुझे इग्नोर कैसे कर रहा है, क्या बात है। तो डियर, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके पार्टनर आपके लिए तड़प रहे हैं, आपके लिए परेशान हो रहे हैं, लेकिन अभी उनकी हिम्मत नहीं हो पा रही है। जो उनके दिल में चल रहा है उसे वो शब्दों में बयां नहीं कर पा रहे हैं, पर बहुत जल्द बयां भी करेंगे, ठीक है। तो ये है उनकी करंट एनर्जी, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, है ना, अपने खुशियों की परवाह करनी है, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, बहुत मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो डियर, आपके पार्टनर अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है, उनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए?
देखिए, इधर 80% लोग ट्विन सोल जर्नी वाले हैं, dear pile number 2 twin soul journey वाले हैं। देखिए, सबसे पहले हम क्यूट सी एनर्जी की बात करते हैं। क्यूट सी एनर्जी किसकी है? आपकी है। समझदार, बहुत मैच्योर, चीज़ों को एक्सेप्ट करना, लोगों को मोटिवेशन देना, लोगों को अपने लेवल पर, अपने लेवल पर जितना आपको पता है, जितना आपको आता है, जो अब तक आपने सीखा है, उस हिसाब से लोगों को गाइडेंस देना, सही रास्ता दिखाना और अपने करियर पर फोकस करना। हम्म, एक नई विचारधारा बनाई है आपने, जैसे कि एक नया नज़रिया मिला है ज़िंदगी जीने का। आपकी तो बहुत अच्छी खासी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, बहुत अच्छी खासी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है। आप में से बहुत सारे लोग अब ऐसे हैं जो ज़्यादा अपने पार्टनर के लिए नहीं रोते। कॉल आ गया तो अच्छा, और नहीं आया तो कोई बात नहीं, ज़्यादा पूछताछ नहीं करते। अब आप सेल्फ लव करने लगे हैं, अब आप खुद के बारे में सोचने लगे हैं। आपको पता है कि आपका मस्कुलाइन आपके अंदर है, वो तो सिर्फ एक शरीर है। जो रियल एनर्जी है ना, जो ट्रू एनर्जी है, वो तो आपके अंदर ही है। हम्म, लेकिन इनकी हालत ख़राब है। जी हाँ, इनकी हालत ख़राब है। ये पता है आपसे क्या कहना चाहते हैं? मेरी बात तो सुनो, वो जो हो गया ना मुझसे गलती से, मुझे नहीं पता मैंने वो सब कैसे बोल दिया, मुझे नहीं पता मैंने वो सब कुछ कैसे कर दिया, मैं कैसे किसी और की बातों में आ गया, जैसे कि मैं भ्रमित हो गया था या फिर मैं भ्रमित हो गई थी। अब मुझे मेरी करने का पछतावा है, मुझे बहुत गिल्ट है। अब इतना भी क्या नाराज़ होना, इतना भी क्या इग्नोर करना, मुझे क्यों इग्नोर कर रहे हो? इतना ज़्यादा कौन किसी को इग्नोर करता है? मुझे गिल्ट है, मुझे मेरी गलती का एहसास है। आपको क्या अच्छा लग रहा है मुझे तकलीफ देकर? जी हाँ, इनकी यही एनर्जी है। और अब पता है, अब तो जो चीज़ें कभी आप करते थे ना, वही सारी चीज़ें अब ये भी कर रहे हैं। आप कहते थे आप इनसे कभी अपनी स्पिरिचुअल लाइफ शेयर करते होंगे, स्पिरिचुअल बातें आप इनसे करते होंगे। आपने कभी कहा होगा कि हाँ पता है manifestation करना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए और कभी भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, हमेशा हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, इस तरह की चीज़ें। हम ट्विन सोल जर्नी में हैं, ये सारी चीज़ें आपने कभी इनसे कही होंगी ना। तो अब ये मेडिटेशन कैसे करें, manifestation कैसे करें और कैसे किसी को मैनिफेस्ट करें, अट्रैक्ट करें, टेलीपैथी कैसे करें, अपने दिल की बात कैसे कहें, ये सारे तरीके ये ढूंढ रहे हैं आप तक पहुंचने के लिए।
आप में से बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, लेकिन कम से कम बात कर रहे हैं, कम से कम बात कर रहे हैं। तो इन्हें बहुत ज़्यादा गिल्ट है अपनी गलती का। इन्होंने पास्ट में कुछ गलतियां की हैं, हो सकता है, पता नहीं क्या, हमने तो डिटेल में गए नहीं कि क्या गलती की है इन्होंने, लेकिन हाँ इन्होंने कोई झूठ बोला है, इन्होंने आपका साथ छोड़कर किसी और का साथ दिया है। जब आपको इनके सपोर्ट की ज़रूरत थी तब इन्होंने आपको इग्नोर किया है। किसी थर्ड पार्टी से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हुए हैं, किसी से भी, जैसे कि किसी के कहने पर आ गए हैं और आपको इग्नोर करना शुरू कर दिया है, दिल तोड़ा है इन्होंने किसी न किसी बात पर आपका, तो उस बात का इन्हें बहुत ज़्यादा रियलाइजेशन हो रहा है और इन्हें ऐसा लगता है कि सब खत्म हो गया है, इस रिश्ते का पूरी तरीके से अंत हो गया है। क्योंकि अंत इसलिए मान रहे हैं क्योंकि अब आप इनके लिए रोते नहीं हैं, अब आप इनके पीछे पड़ते नहीं हैं, अब आप इनके पीछे भागते नहीं हैं, तो इन्हें लगता है कि इस रिश्ते में सब कुछ ख़त्म हो ही गया है। अब कौन इनकी बकवास सुनेगा, अब कौन बेवजह का इनका गुस्सा बर्दाश्त करेगा। अब आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल आ गया है, अब आप समझ गए हैं कि समर्पण उसी के सामने करना चाहिए जो उस लायक हो, उस लायक हो। तो सेल्फ रिस्पेक्ट सबसे ऊपर है। तो अब इन्हें लग रहा है कि कोई सडनली कैसे बदल सकता है, ये बात इन्हें डाइजेस्ट नहीं हो रही है कि कोई सडनली कैसे बदल सकता है। और देखिए इधर ट्विन सोल जर्नी इतनी स्ट्रांग है, हम आपको क्या बताएं। तो इनका दिल टूटा हुआ है, ये ईश्वर से प्रे कर रहे हैं, ये आपके साथ न्यू बिगनिंग करने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन ये यही सोच रहे हैं कि कैसे जाऊं उसके पास, कैसे बातों की शुरुआत करूं, क्या कहूं पहले, शायद वो मुझे भला बुरा कहेगा या नहीं कहेगा। आप में से बहुत सारे लोगों को ट्रिपल टू नज़र आ रहा है, ट्रिपल टू नज़र आ रहा है। आप में से बहुत सारे लोगों को फोर फोर नज़र आ रहा है, ट्रिपल फोर, डबल फोर नज़र आ रहा है ना। हम्म, ट्रिपल टू मतलब कि आप बिल्कुल सही जा रहे हो, आप जो कर रहे हो ना बिल्कुल सही कर रहे हो, बिल्कुल सही रास्ते पर हो, इसका यही मीनिंग है। इनकी जो एनर्जी है ना उस हिसाब से चलिए दो लाइन का सॉन्ग सुना देते हैं, ठीक है। दिल को नहीं अब भी यकीन, वो हो गए पराए, ऐसे गए मुझे छोड़ जैसे जान जिस्म से जाए। दिल को नहीं अब भी यकीन, वो हो गए पराए, ऐसे गए मुझे छोड़ जैसे जान जिस्म से जाए। बड़े हमदर्द बनते थे बड़े बेदर्द निकले वो, बड़े हमदर्द बनते थे, बड़े बेदर्द निकले वो। हम्म, ये सोच रहे हैं। क्या होता है ना कि आपके अलावा इन्हें समझने वाला तो कोई है ही नहीं। जैसे कि निस्वार्थ भाव से प्रेम करना, एक हमदर्द बनना, बिना किसी रीजन के, बिना किसी स्वार्थ के, वो आपके अलावा कभी किसी ने किया नहीं है। और अब आप अपने बारे में सोचने लगे हैं तो ये बातें इन्हें समझ में नहीं आ रही हैं। तो वही ये कह रहे हैं कि दिल को नहीं अब भी यकीन, वो हो गए पराए। इन्हें यकीन नहीं हो रहा है कि ऐसा कैसे हो सकता है। दिल को नहीं अब भी यकीन, वो हो गए पराए, ऐसे गए मुझे छोड़ जैसे जान जिस्म से जाए। काउंटर पार्ट है ना, काउंटर पार्ट है ना। पहले काउंटर पार्ट इनके लिए रोया करता था, अब आजकल काउंटर पार्ट सेल्फ हीलिंग कर रहा है, आजकल काउंटर पार्ट अपने करियर के बारे में सोच रहा है, आजकल काउंटर पार्ट अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ऊपर रखने लगा है। तो अब काउंटर पार्ट को समझ नहीं आ रहा है। जो दूसरा काउंटर पार्ट है मस्कुलाइन एनर्जी, अब उसे समझ में नहीं आ रहा है। तो ऐसे गए मुझे छोड़ जैसे जान जिस्म से जाए, बड़े हमदर्द बनते थे, बड़े बेदर्द निकले वो। जब खुद बेदर्द बनते थे तब इन्हें समझ में नहीं आता था, और आज इन्हें लग रहा है कि बड़े बेदर्द निकले वो। देख लो, वाह वाह क्या जमाना आ गया है। हम्म, देखिए डियर, ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं डिवाइन को सरेंडर भी कर चुके हैं और ये आपसे शादी भी करना चाहते हैं, आपके लिए एक्शन भी लेना चाहते हैं, लेकिन इन्हें पूरी उम्मीद है कि एक दिन आप लौट आएंगे। इन्हें पूरी उम्मीद है कि एक दिन आप लौट आएंगे। आप इन्हें हमेशा के लिए छोड़कर कभी नहीं जा सकते, क्योंकि आपकी जो कमजोरी है ना वो ये है, और ये इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं। इन्हें लगता है कि आप इनसे कुछ समय के लिए नाराज़ तो हो सकते हैं, लेकिन आप इन्हें छोड़कर कभी नहीं जा सकते, कभी नहीं जा सकते। ठीक है, आप इनसे इतना नाराज़ हैं तो आपकी नाराज़गी भी इनसे सहन नहीं हो रही है, नहीं हो रही है, लेकिन इन्हें पता है कि आप इन्हें छोड़कर कभी भी नहीं जाएंगे। आप एक दिन इनके पास ज़रूर लौट आएंगे। तो ये होप, ये उम्मीद इनके मन में बनी हुई है और इन्हें लगता है कि एक ना एक दिन आप दोनों ज़रूर एक हो जाएंगे। अभी देखिए, ये अपने दिल की बातें कहते नहीं हैं, फीलिंग्स हाइड करते हैं, चीज़ों को छुपाते हैं, लेकिन ये कोशिश कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि हाँ थोड़ी बहुत तो मेरी गलती है, मुझे अपने दिल की बात कहनी चाहिए।
मुझे अपने दिल की बात कहनी चाहिए, मुझे कमिटमेंट देना चाहिए, मुझे इस रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक करनी चाहिए, है ना। तो इन्हें कुछ चीज़ों का रियलाइजेशन हो रहा है। तो अब ये आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। इनके दिल में यही सब कुछ चल रहा है, लेकिन अभी कह नहीं पा रहे हैं, पर जल्दी आपसे कहने वाले हैं, ठीक है। तो डियर, आपके जो पर्सन है ना, आपके मस्कुलाइन हो या फिर फेमिनाइन हो, आप मेल हो या फिर फीमेल हो, मस्कुलाइन फेमिनाइन एनर्जी सिर्फ एनर्जी होती है, स्त्री पुरुष नहीं होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कोई फेमिनाइन एनर्जी फीमेल बॉडी में ही हो, वो मेल बॉडी में भी हो सकती है। और ज़रूरी नहीं है कि मस्कुलाइन एनर्जी किसी मेल बॉडी में ही हो, वो फीमेल बॉडी में भी हो सकती है। तो ये दोनों सिर्फ एनर्जी हैं, समझ रहे हैं। इधर स्ट्रॉन्ग साइन की बात कर लेते हैं। इधर जो स्ट्रॉन्ग साइन है वो है, स्वाभाविक सी बात है, एरीज, लियो, सजिटेरियस और Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn भी है, लेकिन जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा कम है। तो डियर, इन्हें अपनी गलतियों का बहुत ज़्यादा एहसास हो रहा है, पछतावा हो रहा है, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि अभी करंट में उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है आपको लेकर, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आप कब तक लोगों की परवाह करेंगे बताइए? आप अपनी परवाह करिए, अपनी खुशियों की परवाह करिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।